नमस्कार दोस्तों मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसस में जिस खबर का सबसे ज़ादा बेसबरी से इंतजार था आज वो था GST काउंसिल की मीटिंग और उसका आउटकम और इसमें भी सबसे ज़ादा अगर किसी को बेसबरी से इंतजार था इस GST काउंसिल की मीटिंग के आउटकम का वो थे फर्टिलाइजर स्टॉक्स के इंवेस्टर या फिर डेल्टा कॉर्प के इंवेस्टर क्योंकि ये स्टॉक्स रीसेंडली काफी बड़ा एक्शन दिखा बातते हुँ दिखे हैं क्योंकि इनके लिए बड़ी ख़बर है थी GST से रिलेकेड अब मैं इनके लिए तो बात करूंगा ही करूंगा साती साथ पूरी की पूरी GST काउंसिल की मीटिंग का अपडेट आपको देने जा रहा हूं तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इसे करना चाहूंगा विदाउट टाइम वेस्टिंग फर्टिलाइजर पे क्या रहा निर्मला सीता रमन जी का एक्शन क्या GST हटेगा पहले आपको चीज़ें क्लियर करता हूं कि जो फर्टिलाइजर है ना वो दो भागों में बटा हुआ है फर्टिलाइजर पे 5% का GST लगता है और फर्टिलाइजर के रो मटेरियल जो है उन पे 12% का GST लगता है इसको ध्यान से समझिएगा आप कोई चीज बना कर बेच रहे हो तो आपको 5% GST मिलेगा और आप जो चीज बना रहे हो उसको बनाने के लिए जो आप सामान खरीद रहे हो उन पे आप 12% का GST द सकते हो अब आप तो 12% दे रहे हो लेकिन आपको 5% मिल रहा है तो आपको तो माइनस 7% का लोस आ रहा है ना तो यह रेट रेस्टलाइज़शन आता है ठीक है बदला आप जो है जो आपका खरीद बेच में अंतर आ रहा है एक तरीक्ट से टेक्स के उसमें अंतर है ठीक है अब यहाँ पे सरकार यह कह रही दी कि GST बिल्कुल ही अटा दिया जाएगा फटिलाइजर पे ताकि किसानों को बड़ा फाइदा मिले इसके उपर निर्मरा सीता रमंजी या फिर इस बार की जो आपकी GST की मीटिंग थी उसमें कहा गया है बिहार के डेपिवटी चीफ मिनिस्टर समराट चौदरी हैस बीन मेट दा चेयर मैन ऑफ ग्रूप ऑफ मिनिस्टरी ऑफ रेट रेसलनलाइजेशन सिंपल सी बासा में बोला जाए तो यहाँ पे जो यह भाव के बदलाव है टैक्सिस के इसके जो चेयर मैन बनाये गए हैं ग्रूप ऑफ मिनिस्टरी के उनका नाम है समराट चौदरी जी और इसके उपर रेट रेसलनलाइजेशन के उपर ऑगस्त में अगली बार जब मीटिंग होगी तो यह जो कंसीडर करेंगे उसको दिखाए जाएगा यानि अभी कोई फैसला नहीं आया है मैंने डीटेल में इसलिए समझाए कि सबसे बड़ा सवाल था यही तो होप आपको समझ में आगए होगी इसके उपर अभी कोई फैसला नहीं आया है क्योंकि यह जो बहाओं में बदलाव है इसके उपर यह जो अभी चेर्मेन बनाए है यह पूरी कमेटी विचार करेगी और अगली GST काउंसिल में अपडेट आईगी ओप आपको क्लियर हो गया अब सवाल होगा शेयर गिरेंगे यह बढ़ेंगे इसको हम पर डिसकस करेंगे क्योंकि अभी बहुत कुछ बताना है दूसरा पॉइंट है डेल्टा को गेमिंग और कैसी नो दोस्तों इस पर तो र हमारे यानि की अगस्त की मीटिंग का तो आप डेल्टा कॉर्प के अगर निवेश है तो अगस्त के लिए आपका टाइम सिफ्ट हो गया है अब अगस्त तक का वेट करिए कि कुछ रिलीफ आएगा या नहीं आएगा यह तो गई आपके लिए दौनों आपके बड़े टॉ पोजिटिव चीज आगी दोस्तों रेल्वे को लेकर इस जीएस्टी काउंसिल की मीटिंग में अनॉंस्मेंट आई है कि रेल्वे से जुड़ी हुई सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले लोग कंपनिया जीएस्टी से बाहर जीएस्टी उन पर एक्जेंट किया जाएग लेकिन इसको समझना बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है रेल्वे सर्विसेज जीएस्टी के दाइरे से बाहर होंगी इसको समझगे नों ने एक वर्ड यूज करा रेल्वे प्लेटफॉर्म टिकेट तो क्या मैं ये समझूं कि प्लेटफॉर्म पे टिकेट लोगे तो जी प्लेटफॉर्म पे पानी वगेरा भी रेल्वे चलता है तो ये और भी बहुत सारी रेल्वे कंपनी है जो कुछ वहीं से रेलेटेट सर्विसेज इसको डीटेल हो पढ़ना होगा ये सबसे बड़ा टॉपिक बनेगा मेरे को लगता है मंडे के लिए और क्या क्या चलिए स नमस्ते हैं आज की बैठक में ओनलाइन गेमिंग पर फैसला नहीं बिहार डिप्टी सीम समराठ चौधरी रेट रेशनलाइजेशन के अध्यक्ष रेट रेशनलाइजेशन के मुद्दे पर अगस्त मीटिंग में चर्चा वही जी एस फर्डिलाइजर और भी बगेरा बग हां जी तोलर कोकरल केंगर पर जी एस्टी 12 परसेंट करने को मंजूरइय गाःट जया है लेख के बदम बजट के बाद गरी जब्टे अंगली द्ल्यक्षा अगली बैटा की जो अगस्त में आई दींगा, आगे बात करें तो, यही सबसे बड़ी बातें थी, जो मैंने आपके साथ अब यही डिसकस करी है, तो, जितनी में चीज़ है थी, वो हमने हाइलाइट कर दी है, रेलवे था में, में आपका फरडिलाइजर था, डेल्टा था, जो मैंने तीनों को डिसकस करा डीटेल में बाकी जो बड़ी बात हैं वो इनी में हैं मतलब इनी के अंदर है जो बड़ी बात है थी वो इनी के अंदर है like fertilizer stocks में अब तेजी आई ये अब बंदी आई क्योंकि तो एक्सन नहीं हुआ अब भी मना भी नहीं करी और हाँ भी नहीं करी तो अब अगस्त के लिए टाल दिया है तो मेरे को लगता है momentum हलका lose होके वापस से continue कर सकता है ये मेरी तरब से आपके लिए detailed वीडियो दियो hope आपको सारी चीज़ें समझ में है होंगी thank you so much for watching this video good night guys